गदर टू 20 साल पहले आई 2001 में गदर फिल्म का सीक्वल यानि की गदर टू की शुटिंग हिमाचल पर्देश के पालंपूर में चल रही है और इसका अधिकांश हिस्सा हिमाचल पर्देश में शूट किया जाएगा फिल्मेकर अनिल शर्मा ने अपने बेटे उत्कृष शर्मा को साल 2001 में आई फिल्म गदर एक प्रेम कथा से बॉलिवुड डेब्यू कराया था बत और चाइल्ड आडिस्ट वे फिल्म में नजर आये थे उस समय उत्कृष शर्मा साथ साल के थे जब उन्होंने चाइल्ड आडिस्ट की भूमिका निभाई थी लेकिन अब उत्कृष शर्मा 26 साल के हो गए हैं और आपको एक बार फिल्म अमेशा पटेल और सनी दियूल के साथ आन स्क्रेंग बेटे की भूमिका अदा करते हुए दिखाई देने वाले हैं फिल्म गदर की बात करें तो साल 2001 में ये फिल्म रिलीज हुई थी और उस समय की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्मों में से एक रही थी फिल्म के डायलोग्स लोगों के जहन में ताजा है साथ ही सनी दियूल द्वारा हेड़ पंप उखा करने वाले सीन को फड़ा कौन भूल सकता है लेकिन अगर देखा जाए तो गदर एक अलग जमाने की फिल्म थी 20 साल पहले महौल अलग हुआ करता था और दर्शक भी अलग थे तब सोशल मीडिया नहीं था स्मार्टफोन भी नहीं आया था फिल्में एक अलग ही अधार पर खड़ी होती थी खास कर सन्नी ब्योल की फिल्में जिनका साउंड बहुत लाउड होता था बौर्डर या गदर एक प्रेम कथा इसका तगड़ा उधारण है उस जमाने की फिल्मों में जबरदस्ती चीखना चिलाना हुआ करता था लेकिन आज की फिल्मों में चीखना चिलाना कम हुआ है डिजिटल यूग ने दर्शक और उनकी पसंद में भी बदलाव किया है वैब सीरिस इसका बहुत बड़ा उधारण है अनिल शर्मा के सामने सबसे बड़ी चनोती तो यही है कि वे 20 साल पहले बनी कहानी को 20 साल बात आगे कैसे बढ़ाएंगे यह मुश्किल इसलिए भी है कि सन्नी का अंदाज पुराना ही दिखता है हलांकि उत्र कि शर्मा के जरीए कहानी को नए जमाने में सेट करने की बहतर मौके हो सकते हैं यह तो दर्शक ही डिसाइड करेंगी इससे पहले भी सन्नी देवल के एक सूपर हिट फिल्प आई थी घायल जो कि 1990 में रिलीज हुई थी देकि उसके बाद उसका वही सीक्वल निकाला गया घायल वन्स अगें जो कि 2016 में रिलीज की गई लेकिन दर्शकों ने इसे नकार दिया क्योंकि स्टोरी लाइन 20 साल के बाद की दिखाई गई थी अगर गदर टू फिल्म की रिलीजिंग की बात करें या फिर दर्शक उसको नकार देंगे क्या दर्शक कुछ और देखना पसंद करना चाहते हैं ये हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ अपना खयाल रखें, सुरक्षित रहें